धर्मेंदर इंडियन सिनेमा का एक ऐसा कलाकार जो आज भी अपने फैंस के दिलों की धड़कन बना हुआ है धर्मेंदर ने अपने बॉलिवुड करियर के दौरान कई मशूर फिल्मों में काम किया और इसके अलाबा अपनी निराली एक्टिंग के साथ साथ अपने चाम से भी लोगों को खूब एक्टर्ट किया एक ऐसा कलाकार जिसने गरीब परिवार से लेकर बॉलिवुड की सितारों के बीच अपनी अलग पहचान मनाई और आज भी 87 साल की उमर में भी सलमान और जौन जैसे फिट एक्टर्स को टक करते रहे है भले ही इस रो का प्रज्यान रोवर भी स्लीप मोड में चला गया हो लेकिन धर्मेंद्र आज भी रिटायर नहीं हुए और ना ही अपना रेस्ट मोड एक्टिवेट किया हाली में धर्मेंद्र करन जोहर की फिल्म रोकी और रानी में लिप लौक करते दिखाई दिये थे इस सीन ने खूब कॉंट्रोवर्सी भी क्रेट की थी ऐसे ही अमिताब बच्चन और जिया खान के इंटिमेंट सीन ने भी खूब सुर्ख्या बटोरी थी जिसे लेकर बच्चन साब को काफी ट्रोल भी किया गया था जिसकी सबसे बड़ी वज़ा थी कि उस वक्त अमिताब 63 के थे तो जिया खान केवल 18 साल की थी हलाकि अपने लिप लौक सीन पर धर्मेंद्र खह चुके हैं कि उन्हें नहीं लगा था कि ये सीन लोगों को इतना सर्प्राइजिंग लगेगा शबाना आजमी संग दिये लिप लौक सीन के बाद धर्मेंद्र इस मूवी में गतर मचाने वाले हैं जिस बात को खुद उन्होंने अपने सोशल मीडिया अकाउंट से अपने फैंस के साथ बड़ी ही करम जोशी के साथ शेयर गिया अपनी नेक्स्ट फिल्म में धर्मेंद्र एक रिटायर्ड आर्मी आफिसर का रोल लिभाएंगे इस वीडियो और उनकी पोस्ट पर फैंस जम कर प्यार भी बरसाने लगे हैं आपको धर्मेंद्र का ये लुक कैसा लगा और आप धर्मेंद्र की इस मूवी को लेकर कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताईएगा Bureau Report, News India, Digital